गुड इवनिंग दोस्तों, आज ये हमारा छठा लेसन है। छठे लेसन में हम देखने जा रहे हैं इंग्लिश सीखने का तरीका। इंग्लिश सीखने का, vocabulary को बिल्डअप करने का, ग्रामर सीखने का ये सबसे बेहतरीन तरीका है। इसमें आप बोर नहीं होंगे और आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है इस लेसन में। तो आज का हमारा लेसन है मर्चेंट एंड द डोंकी। इस लेसन में हम सीखेंगे, इस इस लेसन का मोरल ऑफ द स्टोरी क्या है दोस्तों, मैं मोरल ऑफ द स्टोरी आपको बताना चाहता हूँ, वह फिर हम स्टार्ट करेंगे। The weekend, the wicked, wicked का मतलब होता है यहाँ पर दुष्ट। ओके, विकेट का मतलब होता है दुष्ट। अब दुष्ट किसको कहा जा रहा है यहाँ पर? दुष्ट कहा जा रहा है गधे को। गधे को क्यों दुष्ट कहा जा रहा है मैं आपको आगे बताऊंगा, मोरल में आपको बता देता हूं। The wicked often fall into their own trap, दुष्ट अक्सर अपने ही जाल में फंस जाते हैं। तो यहाँ पर गधे को दुष्ट कहा जा रहा है। मैं इससे वाकिफ नहीं हूं, क्या आप इससे वाकिफ है? At the end, end of the story आप मुझे जरूर बताएगा कि एक, एक गधा है जिसकी कैपेसिटी नहीं है सौ किलो उठाने की, अगर आप उसको सौ किलो उठाने के लिए दे रहे हैं तो क्या वो उस काम में सफल हो पाएगा? क्या वो काम उसको सही तरीके से वो कर पाएगा? इसी के ये रिलेटेड स्टोरी है। तो चलिए हम बढ़ते हैं स्टोरी के, आ, स्टोरी पर, और आप बहुत सारे वर्ड इसमें सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Merchant and the donkey. Merchant व्यापारी, व्याप-, मर्चेंट को हम क्या कहेंगे? व्यापारी, और ये डोंकी को हम बोलेंगे गधा। अ मर्चेंट, मर्चेंट व्यापारी, use to visit a nearby town. Town यानी जो छोटे छोटे कस्बे होते हैं हम उसको बोलते हैं टाउन, और नियर बाय नजदीकी, नियर बाय नजदीकी, अ, अ, टाउन घूम, घू-, जाते रहता था, घूमता था। यूज टू विजिट जाते रहता था nearby town to sell of, sell bags of salt, नमक की, नमक की बैग बेचने के लिए, नमक की थैलियां बेचने के लिए वो आसपास के गांव में, टाउन में, कस्बों में घूमता रहता था। कौन? व्यापारी। Okay, which he would load, which he would load on his donkey, जो, विच जो ही, वो ही वुड लोड यानी उस पे, उसके गधे पर वो जो बांधता था वो उस पे ढोता था। किस पे ढोता था? वो गधे पर। जो बैग किस पे ढोता था? विच जो बैग वो ढोता था उसके गधे पर। Okay, one day on the way to the town, एक दिन, एक दिन, अ, यानी टाउन कस्बे की तरफ जाते हुए, on the way to the town the donkey, क्या गधा, स्लिप यानी स्लिप हो गया यानी फिसल गया, इनटू द पॉन्ड, पॉन्ड यानी तालाब। कहां फिसल गया गधा? Into the pond, into the pond यानी इनमें, इनटू द पॉन्ड यानी पॉन्ड में, तालाब में। देखिए इनटू द पॉन्ड यानी तालाब में। The merchant pulled him out, व्यापारी ने उसको बाहर खींचा, पुल्ड हिम आउट यानी बाहर खींचा, बाहर लाया, व्यापारी ने उसको बाहर लाया।
The donkey was suddenly happy. Donkey क्या हो गया? अचानक खुश हो गया। सडनली यानी अचानक हो गया या हो गया या हुआ। Suddenly the donkey was suddenly happy, खुश हुआ, अचानक गधा खुश हुआ। इट्स लोडेड, उसका जो बोझ था, जो लोड था उस पर turned heavy, turned very light since almost all the salt had dissolve into the water. देखिए जैसे ही वो तालाब में गिरा, जो उसका नमक था वो क्या हो गया? पिघल गया। जैसे ही नमक डिसॉल्व हो गया, डिसॉल्व यानी पिघल गया, पिघल गया तालाब में, तो उसका बोझ क्या हो गया? हल्का हो गया। Since almost all the salt had dissolve हो गया था इनटू द वाटर, डिसॉल्व यानी पानी में उसका नमक क्या हो गया? बह गया, डिसॉल्व हो गया, छन हो गया। ओके, नाउ द डोंकी, अब नाउ द डोंकी डेलिबरेटली, जानबूझकर, अब एक बार तो गिर गया वो तालाब में, ओके, फिर उसको पता चला कि जैसे ही मैं तालाब में गिरता हूं मेरा वजन कम हो जाता है, तो अब नाउ, अब the donkey deliberately slip into the pond every day, और रोज, रोज यानी ये देखिए रोज वो जानबूझकर, रोज जानबूझकर स्लिप होने लगा कहां पर? तालाब में, तालाब में वो स्लिप होने लगा रोज जानबूझकर। डेलिबरेटली का मतलब याद रखिएगा दोस्तों, जानबूझकर, जानबूझकर, डेलिबरेटली जानबूझकर। विद टाइम, विद टाइम समय के साथ, समय के साथ द मास्टर अंडरस्टैंड्स, मास्टर अंडरस्टूड, समय के साथ मास्टर अंडरस्टूड समझ गया, उसका जो मास्टर है, मर्चेंट है, वो समझ गया समय के साथ के डॉग ये गधे की एक चाल है, ये गधे की एक चाल है, प्लान बोले तो एक चाल। उसने सोचा, उसने विचारा, डिसाइड किया, उसने सोचा विचारा to teach the donkey a lesson, क्योंकि वो गधे को एक सबक सिखाएगा। क्या सिखाएगा? गधे को सबक सिखाएगा। लेसन यानी सबक, टीच यानी सिखाना, डोंकी को, गधे को सबक सिखाएगा। नेक्स्ट डे, अगले दिन, द मर्चेंट, अगले दिन व्यापारी loaded his donkey with cotton bales. Bales यानी दोस्तों, बेल यानी क्या होता है? गठरी, पोटली, पोटली, गठरी, पोटली, इस तरह जो हम बोलते हैं ना उसको हम बेल्स बोलते हैं। बेल होता है, अब या एक से ज्यादा है तो यहां पर हम क्या बोल रहे हैं? बेल्स। बेल्स को हम क्या बोलेंगे? गठरी बोलेंगे, पोटली बोलेंगे हम लोग, गांठ बोलेंगे, गांठ बोलते हैं ना हम, गांठ भी बोल सकते हैं उसको। द नेक्स्ट डे, अगले दिन, merchant loaded his donkey with cotton bales, यानी उसने अपने गांठ बांधी अपने गधे के पीठ पर, किससे गांठ बांधी? कॉटन के शीट, जो कॉटन आता है ना बोरी, जो कॉटन रुई, रुई की बात, बल्कि बजाय नमक के, नमक के बजाय उसने कॉटन की गांठ बांधी, लोड किया अपने गधे को। अगले दिन when the donkey fell into the pond, जब व्हेन द डोंकी फेल, यानी देखिए फॉल का सेकंड फॉर्म फेल और तीसरा फॉर्म फेलन, फॉलन, ओके। जब गधा कहां पे गिरा? पॉन्ड में गिरा। When the donkey fell into the pond, जब उसमें गिरा, जब गधा कहां पर गिरा? पॉन्ड में गिरा, तालाब में गिरा।
The cotton bales got wet, cotton की जो गांठरी थी, कॉटन की जो गठरी थी वो गॉट वेट, क्या हो गई, अ, गीली हो गई। क्या हो गई, गीली हो गई। गॉट वेट, गीली हो गई। And became very heavy, and became very heavy, और क्या हो गई, अ, अ, वजनदार हो गई। हैवी यानी वजनदार, जो वजन वाली चीज होती है ना, वो वजनदार हो गई। The donkey could not even, the donkey could not even get up ना, अब, अब जो गधा उठ भी नहीं सकता था, उठ भी नहीं सकता था, अब गधा उठ भी नहीं सकता था। बिकॉज ऑफ द वेट, कारण उसकी वजह क्या है, उसकी वजह है वजन। उसकी जो पा-, जो गठरी जो वो तालाब में पौंड में गिरी तो उसमें पानी भर गया, कॉटन की रुई भर गई पानी से, उसके वजह से इसी के कारण अब वो उठ नहीं पाया और मर्चेंट ने उसका बदला ले लिया, यानी उसने उसको सबक सिखा दिया। पर वो तो जानवर है दोस्तों, जानवर को सबक सिखा के क्या मतलब है। अगर आप किसी व्यक्ति को, किसी एक गधे को, किसी जानवर को उसकी कैपेसिटी से ज्यादा आप उसको बोझा दे रहे हो तो क्या वो बे-, बियर कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो हमें उसके कैपेसिटी के हिसाब से ही देना चाहिए और हमें गधे को यहाँ पर दुष्ट नहीं कहना चाहिए था, विकेट नहीं बोलना चाहिए था। ये मेरा मंतव्य है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। आपका ओपिनियन क्या है मुझे जरूर कमेंट करके बताइएगा। Now you will never try to trick me. अब मर्चेंट ने किसको कहा, गधे को कहा कि तुम अब मुझे ट्रिक नहीं करोगे, तुम मुझे चालबाजी नहीं करोगे मेरे साथ। द मर्चेंट लाफ्ड, और मर्चेंट हंसा, और मर्चेंट लाफ्ड और मर्चेंट हंसा। तो दोस्तों ये थी स्टोरी। मुझे आशा है आपको इसमें, अ, मजा आया होगा, और अग-, अगर मेरे से कुछ छूट गया हो तो मुझे जरूर कमेंट करके बताइएगा कि क्या छूट गया है। मैं जरूर उसको, अ, प्रॉपर सही करने का प्रयत्न करूंगा। और आपका मुझे, अ, अ, कमेंट जरूर, आपका मुझे बताइएगा जरूर आपका ओपिनियन क्या है द विकेड, अ, डॉग के, विकेड डोंकी के बारे में। Thank you very much. Keep learning, keep exploring. Thank you.